अगर आप भी दिल्ली के अंदर अपना income certificate online बनवाना चाहते हैं तो कैसे आपको अपना income certificate बनवाना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपको registration से लेकर फाइनल print तक सारी जानकारी दूंगा कि कैसे आपको online income certificate के लिए अप्लाई करना है, कैसे आपको online अपना income certificate डाउनलोड करना है, सब कुछ जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, online income certificate बनवाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर को ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है e-District Delhi की मेन वेबसाइट, जो कि है e district dot Delhi government dot N I C dot in. Search करने के बाद देखिए हम ई डिस्ट्रिक्ट की मेन वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट पर जाने के बाद अब देखिए सबसे पहले आपको करना है यहाँ पे registration. अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट पर आए हैं तो आपको यहाँ पे registration करना होगा, अदरवाइज आपने इस वेबसाइट के अंदर पहले registration किया हुआ है तो आपको जाना होगा रजिस्टर यूजर login के ऑप्शन में। तो यहाँ पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपको जाना है यहाँ पे न्यू यूजर के ऑप्शन में। न्यू यूजर के ऑप्शन में आ जाने के बाद हम देखिए registration पेज पर जाएंगे। यहाँ पे देखिए हमें करना है registration, जिसके लिए हमें सबसे पहले डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे सिर्फ आधार कार्ड का ऑप्शन मिलता है आपको, तो आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर सेलेक्ट कर लेना है। साथ में एंटर करना है यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर, जो कि आपका आधार कार्ड का ट्वेल्व डिजिट का डॉक्यूमेंट नंबर आपके यहाँ पे एंटर कर देना है। राइट कैप्चा फिल करना है, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है। साथ ही बात करें जिसकी एज अट्ठारह साल से ऊपर हो वही यहाँ पे registration करेगा, अगर किसी की एज अट्ठारह साल से कम हो तो यहाँ पे registration नहीं कर सकता।
तो यहाँ पे मैं जल्दी से अपनी डिटेल फिल करने के बाद टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करता हूँ और फिर हमें कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे हमें अपनी सिटीजन registration फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले आपको अपने कैंडिडेट की डिटेल फिल करनी है, इसमें नेम ऑफ एप्लीकेंट का नेम आएगा, जिसका भी नेम है, जिस नेम से आप डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं उसका नेम आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसका जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, फादर्स का नेम फिल कर देना है, मदर्स का नेम फिल कर देना है, साथ में उसकी डेट ऑफ बर्थ आपको फिल कर देनी है। अब यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है, यानी जो भी दिल्ली में रह रहा है आपका कैंडिडेट उसका प्रेजेंट एड्रेस आपको फिल करना है। इसमें आपका यहाँ पे हाउस नंबर रहेगा, स्ट्रीट नेम रहेगा, सब लोकेलिटी रहेगा। साथ में यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है दिल्ली से बिलोंग करता है वो अदर स्टेट से बिलोंग करता है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अपना रेजिडेंस लोकेलिटी सेलेक्ट करना है, अगर दिल्ली के अंदर रह रहा है, दिल्ली के अंदर कहाँ पे रह रहा है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यानी उसका रेजिडेंस लोकेलिटी जो भी आपका आसपास का एरिया है इसमें आपको सर्च करना है। और सर्च करने के बाद जैसे आप कोई भी एरिया यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपका सब डिवीज़न, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और कंट्री ऑटोमेटिकली आपके यहाँ फिल हो जाएगी। इसके बाद आपको अपना पिन कोड फिल कर देना है, जिस एरिया में आप रह रहे हैं वो पिन कोड आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है आपका प्रेजेंट एड्रेस के, तो यहाँ पे आपको येस करना है, ऑटोमेटिकली आपका परमानेंट एड्रेस फिल हो जाएगा। अदरवाइज नो करके आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी फिल कर देनी है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है जो कि वर्किंग होना चाहिए। इसके बाद आपको राइट कैप्चा फिल करना है और फिर कंटिन्यू टू रजिस्टर ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू टू रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पर एक एक्सेस कोड सेंड किया जाएगा और एक पासवर्ड सेंड किया जाएगा। तो आपको अपने मोबाइल नंबर फ़ोन को चेक करना है, जो भी आपने फिल किया है अभी उस पर आपका एक एक्सेस कोड आएगा, उसको आपको एक्सेस कोड के ऑप्शन में फिल कर लेना है। साथ में आपका एक पासवर्ड आएगा, उसको आपको यहाँ पे फिल कर लेना है।
पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे राइट कैप्चा फिल करना है। इसके बाद आपको कंप्लीट registration के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे हम कंप्लीट registration के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने registration एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट हो जाती है, जिसमें हमारा यूज़र आईडी होता है। तो हमें यूज़र आईडी नंबर यहाँ पे नोट डाउन कर लेना है। साथ में पासवर्ड हमारे मोबाइल नंबर पे दोबारा सेंड किया जाएगा। नेम ऑफ रजिस्टर यूज़र का नाम रहेगा, जेंडर रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगी, ईमेल आईडी रहेगा और registration डेट कब की है वो यहाँ पे आपको मेंशन होगी।
साथ ही यूजर आईडी और पासवर्ड आपको आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के थ्रू सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसका प्रिंट लेना चाहे तो प्रिंट ले सकते हैं, अदरवाइज आपको होम के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है और वेबसाइट के होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आ जाने के बाद अब हमें जाना है रजिस्टर यूजर लॉगिन के ऑप्शन में। इस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे जहाँ पे हमें लॉगिन करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यूजर आईडी डालना है। तो यहाँ पे आपको अपना यूजर आईडी फिल कर लेना है जो अभी आपका जनरेट हुआ है। इसके बाद आपको अपने मोबाइल नंबर को चेक करना है, उस पर आपका एक पासवर्ड गया होगा तो उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे पासवर्ड के ऑप्शन में फिल कर लेना है, राइट कैप्चा फिल करना है और फिर लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हम लॉगिन हो जाएंगे और हमारा डैशबोर्ड पे हमारी प्रोफाइल शो करेगी। इसमें आपकी gender, date of birth, address, mobile number और ईमेल आईडी आपकी शो करेगी। तो आप सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड चेंज करना है। तो आपको जाना है प्रोफाइल के ऑप्शन में। प्रोफाइल के ऑप्शन में जाने के बाद देखिए आपको जाना है चेंज पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। चेंज पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखिए आपका यूजर आईडी अब, अब नंबर आपका शो करेगा। इसके बाद जो आपका ओल्ड पासवर्ड है, जो आपका लेटेस्ट पासवर्ड आपको मोबाइल नंबर पर सेंड किया गया था, वो आपको ओल्ड पासवर्ड के ऑप्शन से फिल करना है। इसके बाद आपको अपना मनचाहा न्यू पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। इसके बाद आपको कंफर्म करना है आपको अपना न्यू पासवर्ड और फिर चेंज पासवर्ड के ऑप्शन में क्लिक करना है। चेंज पासवर्ड के ऑप्शन में क्लिक करते ही देखिए आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। पासवर्ड चेंज होने के बाद देखिए आपको ऑप्शन खुलता है डैशबोर्ड का और लॉग आउट का। आप चाहे डैशबोर्ड के ऑप्शन में क्लिक करके अपना डैशबोर्ड पे रह सकते हैं, अदरवाइज लॉग आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लॉग आउट कर लेता हूँ। लॉग आउट करने के बाद देखिए हम लॉगिन पेज पे अगेन आ जाएंगे। अब हमें यहाँ पे अपने यूजर आईडी फिल करना है और उसके बाद जो अभी हमने न्यू पासवर्ड क्रिएट किया है वो पासवर्ड फिल करना है, राइट कैप्चा फिल करना है और लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते डैशबोर्ड पर जाएंगे जहाँ पे हमारी प्रोफाइल शो करेगी।
और अब हमें income certificate के लिए अप्लाई करने के लिए जाना है अप्लाई online के ऑप्शन में, जो कि आपको लेफ्ट साइड में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए अप्लाई online के ऑप्शन में जाने के बाद आपको जाना है अप्लाई फॉर सर्विस के ऑप्शन में। इस पे जाने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। अब हमें यहाँ पे जाना है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर। डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर आपको सर्च करना है यहाँ पे option issuance of income certificate. ये ऑप्शन देखिए आपका वेरी करता रहता है, किसी भी नंबर पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए मुझे जिस नंबर पे शो कर रहा है वो है ट्वेंटी नंबर मुझे शो कर रहा है। तो ये नंबर हमारा वेरी होता रहता है। साथ में इशू इसे कौन करता है, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू द्वारा इशू किया जाता है। साथ में कितने दिन में आपका बन के रेडी होता है, फोर्टीन डेज का टाइम पीरियड दिया गया है इसमें। तो यहाँ पे हमें अप्लाई के ऑप्शन में क्लिक करना है। अप्लाई के ऑप्शन में क्लिक करते हैं हम देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे जहाँ पे हमारी बेसिक डिटेल यानी पर्सनल डिटेल आपको शो करेगी। तो यहाँ पे सिर्फ आप अपनी एड्रेस डिटेल चेंज कर सकते हैं, यानी अपना नेम वगैरह चेंज नहीं कर सकते। सिर्फ आप अपने यहाँ पे एड्रेस में चेंजेस करना चाहते हैं तो चेंजेस कर सकते हैं, और चेंज करना है तो आपको एडिट डिटेल के ऑप्शन में क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे जो कि रहेगा हमारा form for entry
of service related detail, यानी income certificate के बनवाने के लिए आपकी जो सर्विस डिटेल है उस ऑप्शन पे आ जाएंगे, जहाँ पे हमारी सबसे पहले पर्सनल डिटेल शो करेगी। इसके बाद हमें स्क्रॉल करना है, तो अब हमें यहाँ पे फिल करनी है अपनी income certificate बनवाने के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन हमसे पूछी जाती है वो हमारा पर्पज़, हम किस पर्पज़ के लिए अपना ये सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको पर्पज़ सेलेक्ट कर लेना है। काफ़ी सारे पर्पज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं फीस कंसेशन के लिए यहाँ पे अपना पर्पज़ सेलेक्ट करना चाहता हूँ। तो आप जिसके लिए अपना income certificate बनाना चाहते हैं वो ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब बात आती है सेकंड ऑप्शन की, जो कि है हमारा प्लेस ऑफ रेजिडेंस, यानी अगर आप दिल्ली के अंदर रहते हैं तो यहाँ पे वो आपका घर है, तो यहाँ आप ओनर हैं अपने घर पे या फिर रेंट पे रहते हैं, वो ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप ओनर हैं अपने घर की तो ओनर सेलेक्ट करना है, अगर रेंट पे रहते हैं तो रेंट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अगर आप रेंट सेलेक्ट करते हैं तो कितना अमाउंट पे करते हैं रेंट का आप, वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। तो यहाँ पे मैं ओनर सेलेक्ट कर रहा हूँ अपना। ओनर सेलेक्ट करने के बाद थर्ड ऑप्शन हमें मिलता है यहाँ पे whether income certificate issue earlier. अगर आपने पहले income certificate अभी बनाया है तो यहाँ पे आपको येस करना है और उसकी इन्फॉर्मेशन देनी है। अगर आप फ्रेश अपना income certificate के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे इस ऑप्शन को आपको नो रख देना है। तो यहाँ पे मैं इस ऑप्शन को नो सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद फोर्थ ऑप्शन मिलता है हमें, do you have a electricity connection in your name,
means जिसके नाम से आप income certificate यहाँ पे online अप्लाई कर रहे हैं उसके नाम से इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन आता है, यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है, तो यहाँ पे आपको येस करना है, अदरवाइज आपको नो करना है। अगर आप यहाँ पे येस करते हैं तो आपकी लास्ट मंथ आपको कितना बिल आया था, यानी कितना अमाउंट आपका बिल आया था, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देखिए दोस्तों, दिल्ली के अंदर क्या होता है, आपका 200 यूनिट तक फ्री होता है, लेकिन कुछ ना कुछ बिल फिर भी आता है आपका, चाहे आपका जीरो बिल आपने पे किया हो, लेकिन आपके बिल पर एक अमाउंट मेंशन होता है, उस अमाउंट को यहाँ पे आपको फिल कर देना है। जीरो बिल आपको फिल नहीं करना है। अगर जीरो फिल करेंगे आप तो आपके एप्लीकेशन में एरर आएगा। तो यहाँ पे आप कुछ ना कुछ आपको बिल, जो आपका बिल आया है आपका बिल पे मेंशन होगा, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है, यानी फिफ्थ ऑप्शन आता है हमारा, अगर आपके पास राशन कार्ड है, यानी आप राशन कार्ड होल्डर हैं, तो यहाँ पे आपको येस करना है, अदरवाइज नो करना है। अगर आप येस करते हैं तो राशन कार्ड का नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे मैं इस ऑप्शन को यहाँ पे नो कर लेता हूँ। इसके बाद सिक्स स्टेप हमें मिलता है, अगर आप इनकम टैक्स पेयर हैं, यानी आप इनकम टैक्स पे करते हैं तो आपको यहाँ पे येस करना है। येस करने के बाद आप कितना इनकम टैक्स पे करते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। अगर आप इनकम टैक्स पे नहीं करते हैं कैंडिडेट जिसके नाम से आप यहाँ पे अपना income certificate अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। इसके बाद सेवन्थ स्टेप आता है, आप अपने बच्चों का कितना अमाउंट यानी स्कूल फीस आप पे करते हैं मंथली, वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। जितना भी आप अपने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं आपके, उसकी कितनी फ़ीस आप यहाँ पे करते हैं वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। सेवन्थ स्टेप फिल करने के बाद एट स्टेप आता है, आपको अपनी एनुअल Income यहाँ पे फिल करनी है। अब देखिए यहाँ पे जो अभी आप एनुअल Income फिल करेंगे उतने का ही आपका income certificate बनेगा। तो आपको यहाँ पे अपनी एनुअल Income फिल करनी है। तो यहाँ पे मैं नब्बे हज़ार फिल कर देता हूँ अपना।
इतने का ही मेरा income certificate online बनाया जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं, एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ आपकी। तो यहाँ पे देखिए नब्बे हज़ार आप यहाँ पे फिल कर रहे हैं, तो साथ में देखिए ऊपर मैंने यहाँ पे दस हज़ार रुपये अपनी फ़ीस फिल की है, यानी जो मैं बच्चों की फ़ीस फिल करता हूँ दस हज़ार रुपये फ़ीस फिल करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दस हज़ार से मैं यानी जो मेरी एनुअल Income में खर्च जो कर रहा हूँ यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार तो मैं ऐसे ही खर्च कर रहा हूँ अपने साल की, और मैं यहाँ पे फिल कितनी कर रहा हूँ, नब्बे हज़ार रुपये मैं अपने यहाँ पे फिल कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे जो मैं मंथली अपने बच्चों पे जो अमाउंट स्पेंड करता हूँ मैंने यहाँ पे देखिए चेंज कर लिया है, दस हज़ार से मैंने यहाँ पे पाँच हज़ार कर दिया है। इसी के साथ देखिए यहाँ पे मुझे एक फैमिली की Income जो मंथली Income है उसकी इन्फॉर्मेशन देनी होगी किसी एक पर्सन की। तो यहाँ पे आप अपनी वाइफ का दे सकते हैं या किसी अपने फादर्स वगैरह का आपको Income किसी का भी देना आपको मैंडेटरी है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं अपनी जो कैंडिडेट की वाइफ का नेम दे देता हूँ, उसमें साथ में रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है कि कैंडिडेट के साथ उसका रिलेशन है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। साथ में उसकी मंथली Income क्या है वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। अगर वो कोई पर्सन आपकी फैमिली में कमाता ना हो फिर भी आपको यहाँ पे मेंशन करना ज़रूरी है। जीरो आप मेंशन नहीं कर सकते, चाहे आप सौ रुपये डालिए, दो सौ रुपये डालिए, एक हज़ार रुपये डालिए, दस हज़ार रुपये डालिए, पर आपको डालना आपका मैंडेटरी है। अगर आप जीरो डालेंगे तो आपका ये जो income certificate है उसमें एरर आएगा आगे चल के, तो आपको यहाँ पे कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी है। तो यहाँ पे मैं मंथली Income वहाँ पे फिल कर देता हूँ। अब देखिए जो मंथली Income जो हमारी यहाँ पे है दो हज़ार के हिसाब से, यानी जो यहाँ पे फैमिली मेम्बर कमाता है वो दो हज़ार के हिसाब से चौदह हज़ार रुपये, चौबीस हज़ार रुपये समथिंग हमारा जो फैमिली में वाइफ कमाती है कैंडिडेट की। साथ में टोटल Income मैंने कितनी रखी है यहाँ पे नब्बे हज़ार। अब नब्बे हज़ार के हिसाब से जो हमने अपने बच्चों की फ़ीस पे की है वो हमने पाँच हज़ार रुपये मंथली हिसाब किया है, यानी साठ हज़ार रुपये हम पे करते हैं बच्चों के लिए और तीस हज़ार में हमारा घर का खर्च चलता है। तो इस केस में भी आपको एक चीज़ और कर लेना है, जो आप मंथली खर्च पे करते हैं अपने बच्चों का वो आपको पाँच हज़ार से कम रख लेना है। अगर आप नब्बे हज़ार समथिंग अपने income certificate बनवाना चाहते हैं, अगर उसी हिसाब से आपको अपना मैंडेटरी एडजस्ट कर लेना है। ये मैं आपको सिर्फ यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ।
इसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन फिल होने के बाद हमें स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद हमें कंटिन्यू टू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे जो कि हमारा रहेगा डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो यहाँ पे देखिए हमें अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। तो यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या अपलोड करना है। सबसे पहले आपको अपलोड करना है identity proof of applicant, applicant का आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है। सेकंड ऑप्शन मिलता है प्रूफ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, क्योंकि मैंने इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन के ऑप्शन को येस किया था। अगर आप नो करते हैं तो आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। थर्ड ऑप्शन मिलता है हमारा रेजिडेंस प्रूफ अपलोड करना है। फोर्थ ऑप्शन मिलता है हमारा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड करना है यहाँ पे। और फिफ्थ ऑप्शन हमारे ऑप्शनल है। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन के ऑप्शन को यहाँ पे नो रखते हैं तो ये ऑप्शन आपको देखने को तो मिलेगा नहीं सेकंड ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको ऑप्शनल डॉक्यूमेंट में आपको कोई अपनी बैंक की स्टेटमेंट अपलोड करनी है, या फिर जो अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो आपको अपनी पे स्लिप को इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी, जो कि मैंडेटरी है। तभी आप ईजिली online अपना income certificate apply कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले बात करते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है, क्योंकि सबसे पहले हमें अपने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को अटेस्ट करना है, तो इस पर साइन करने हैं हमें। तो यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आ रहा आता है ऑप्शन नंबर फोर पे आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपको अपलोड का ऑप्शन मिलेगा और फैच का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ हमें अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपना सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, इसके लिए हमें स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है हमें डॉक्यूमेंट में सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते नीचे देखिए ऑप्शन मिल जाएगा हमें जनरेट सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस ऑप्शन में हमें क्लिक करना है। क्लिक करते देखिए हमारे सामने सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म की PDF File यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने पर इसका आपको प्रिंट आउट ले लेना है। तो देखिए सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर आपका एक टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी नंबर होता है जो कि आपका डॉक्यूमेंट नंबर रहेगा। साथ में इसमें आपका एड्रेस मेंशन होता है और टर्म एंड कंडीशन मेंशन होती है। साथ में देखिए स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको एक सिग्नेचर ऑफ बेनिफिशियरी। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है जो एप्लीकेंट के नाम से आप income certificate online अप्लाई कर रहे हैं उसके सिग्नेचर आपको यहाँ पे कराने हैं। अब सिग्नेचर आपको करने कैसे हैं, एक तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए, इसको आपको सिग्नेचर कीजिए, फिर इसको दोबारा PDF File में आप इसको स्कैन करके डॉक्यूमेंट रेडी कर लीजिए। दूसरा तरीका आपका ये है कि आप ऑनलाइन भी बिना प्रिंट आउट निकाले आप सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर अपना सिग्नेचर ऐड कर सकते हैं। तो कैसे आपको अपने PDF File में सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर आपको सिग्नेचर ऐड करने हैं, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस वीडियो के लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कैसे आप ऑनलाइन ही PDF File के अंदर आप इजीली अपने सिग्नेचर ऐड कर सकते हैं। तो आप दोनों तरीके से किसी तरीके से भी आप अपना यहाँ पे सेल्फ फॉर्म के अंदर अपना सिग्नेचर कर लीजिए और उस फाइल को आप डॉक्यूमेंट रूप में आप रेडी कर लीजिए। तो सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के अंदर साइन करने के बाद आप इसको डॉक्यूमेंट के रूप में PDF File के रूप में फिर जेपीजी फॉर्मेट में आप इसको स्कैन कर लीजिएगा। आप देखिए जब आप सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर लेंगे तो साइन भी कर लेंगे, तो आप देखिए आपकी जो एप्लीकेशन आप एग्जिट हो जाएंगे या फिर आप कैसे वापस जाएंगे। तो इसीलिए देखिए आप अगर लोग एग्जिट हो जाते हैं तो आप लॉगिन पेज हो जाएंगे। लॉगिन पेज आपको लॉगिन करने के बाद आप डैशबोर्ड पर जाएंगे। अब देखिए आपको जाना है अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन में और इस बार जाना है आपको पेंडिंग फॉर सबमिशन के ऑप्शन में। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको क्लिक करना है पेंडिंग फॉर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए हम डॉक्यूमेंट के पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे हमें अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें अपलोड करना है आइडेंटिटी प्रूफ ऑफ एप्लीकेंट। तो इसके सामने हमें अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। आप चाहें अपना डिजी लॉकर से भी आप अपने यहाँ पे डॉक्यूमेंट फैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए मैं नेक्स्ट स्टेप पे आ जाता हूँ। नेक्स्ट स्टेप पे आने के बाद अब देखिए हमें अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो यहाँ पे सिलेक्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन में देखिए आपका क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे दे सकते हैं अपना आइडेंटिटी प्रूफ में। यहाँ पे दे सकते हैं आप आधार कार्ड, कोई भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, राशन कार्ड दे सकते हैं, इसमें आपका नाम रहेगा, पैन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं और वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं। तो यहाँ मैं प्रेफर करूँगा अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आप पैन कार्ड दे दीजिए, अदरवाइज़ आप अपना आधार कार्ड यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आधार कार्ड के ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए मेरे को यहाँ पे शो कर रहा है ऑप्शन एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट। तो क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले domicile certificate के लिए अप्लाई किया था तो मेरा आधार कार्ड पहले से ही यहाँ पे अपलोड है इस वेबसाइट पे। तो यहाँ पे मैं इस ऑप्शन को यहाँ पे येस करूँगा तो मेरा डॉक्यूमेंट अपना आप ही यहाँ पे अपलोड हो जाएगा।
अदरवाइज आप फ्रेश एप्लीकेंट हैं तो आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। आपको सेलेक्ट डिपार्टमेंट करना है और इसमें डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर लेना है जो कि हमारा रहेगा यूआईडीए।
इसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर में हमें अपने ट्वेल्व डिजिट का जो आधार कार्ड नंबर है वो हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। और फिर यहाँ पे हमें अपने आधार कार्ड की यहाँ पे फाइल अपलोड करनी है, जो कि हमारा PDF फॉर्मेट या जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए और मैक्सिमम साइज उसका हंड्रेड के बी रखना है। तो चूज फाइल के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, हमें अपनी फाइल अपलोड कर लेनी है और फिर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और अपलोड के उसमें क्लिक करके अपनी फाइल को अपलोड कर लेना है। तो जल्दी से मैं अपना यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर लेता हूँ। अपलोड करने के बाद देखिए हमारा आधार कार्ड अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद देखिए यहाँ पे हमारा जो आधार कार्ड का ऑप्शन यहाँ पे ग्रीन साइड पे टिक कर चुका है। साथ में आप व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो आधार कार्ड है हमारा ऑनलाइन वेरीफाई हो जाता है। चाहे आप आधार कार्ड को अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे डिजी लॉकर से भी फाइंड कर सकते हैं, उसको फैच कर सकते हैं। अब बात करते हैं सेकंड डॉक्यूमेंट की, जो कि रहेगा हमारा प्रूफ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का डॉक्यूमेंट अपलोड करना है यहाँ पे, क्योंकि हमने इस ऑप्शन को यहाँ पे येस किया था इसलिए इसका डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना है। तो अपलोड उसमें क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट, जो कि हमारा रहेगा electricity bill of for last three month का ऑप्शन हमें सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करना है डिपार्टमेंट जो कि अदर रहेगा। साथ ही अदर डिपार्टमेंट नेम में आपको जो आपकी कंपनी का नेम है, जिसका भी इलेक्ट्रिसिटी बिल आपका आता है, उसका नाम यहाँ पे फिल कर देना है। डॉक्यूमेंट नंबर में आपको अपना बिल नंबर फिल करना है। जो भी आपका बिल नंबर है आपको यहाँ पे फिल कर देना है। आपको यहाँ पे कंज्यूमर नंबर नहीं फिल करना है, आपको सिर्फ आपका जो आपका बिल नंबर होता है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करना है सेम फॉर्मेट में आपको चूज फाइल के ऑप्शन क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और अपलोड के ऑप्शन क्लिक करके आपको डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। तो देखिए मैंने अपने यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन का यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर दिया है। अब बात करते हैं थर्ड प्रूफ की, जो कि हमारा रेजिडेंस प्रूफ डॉक्यूमेंट अपलोड उसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए सेम तरीके से हमें यहाँ पे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करनी है। डॉक्यूमेंट में आप देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, Aadhaar card, government ID, bank passbook, आपको यहाँ पे driving licence, electricity bill, gas bill, ration card, passport, telephone bill, voter ID card bill. तो यहाँ पे आप आधार कार्ड सेलेक्ट कर लीजिएगा। आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद सेम तरीके से आपको आधार कार्ड अपलोड करना है, जैसे मैंने आपको आइडेंटिटी प्रूफ के अंदर बताया था। तो यहाँ पे जल्दी से मैं अपना आधार कार्ड मेरा पहले से अपलोड है तो मैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट में और उसको अपलोड कर लेता हूँ। इसके बाद देखिए हमें अपना थर्ड डॉक्यूमेंट जो हमने अपलोड कर दिया है। अब देखिए यहाँ पे अपलोड करना है हमें फोर्थ डॉक्यूमेंट, जो कि रहेगा हमारा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, जो मैंने पहले आपको बताया था कि कैसे आपको डाउनलोड करना है, कैसे उस पर साइन करनी है और कैसे उसको रेडी करना है। तो यहाँ पे जल्दी से मैं अपने यहाँ पे अपलोड ऑप्शन पे जाता हूँ। अपलोड ऑप्शन जाने के बाद देखिए हमें डॉक्यूमेंट में सेलेक्ट करना है सेल्फ डिक्लेरेशन का ऑप्शन। इसके बाद सेलेक्ट करना है डिपार्टमेंट, जो कि हमारा अदर रहेगा। अदर डिपार्टमेंट नेम में आप लिख सकते हैं यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, या फिर आप कोई भी यहाँ पे लिख सकते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ही लिख सकते हैं आप यहाँ पे। डॉक्यूमेंट नंबर में आपको क्या डालना है, तो देखिए आपका टेम्प्रेरी एप्लीकेशन आईडी नंबर होता है आपके सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के ऊपर सबसे टॉप पे लेफ्ट साइड में, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपना अपलोड करना है, जो मैंने आपको बताया कि PDF File को रेडी करना है, हंड्रेड के बी मैक्सिमम साइज रखना है उसको। तो डॉक्यूमेंट को चूज फाइल को उसमें क्लिक करके अपना सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को अपलोड कर लेना है, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और फिर अपलोड उसमें क्लिक करके सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म की PDF File को यहाँ पे अपलोड कर लेना है। तो देखिए हमारे चार डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे दो पाँच दो बाकी दो डॉक्यूमेंट हमारे ऑप्शनल है, देखिए यहाँ पे मैं आपकी और बाकी कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं देना चाहता। अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन को यहाँ पे नो किया है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपने जो पे स्लिप है, अगर आप जॉब वगैरह करते हैं, बिजनेस वगैरह करते हैं, तो आपने को अपना Income प्रूफ में कोई पे स्लिप वगैरह आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी। अदरवाइज आपने यहाँ पे बैंक की पासबुक भी आप अपलोड कर सकते हैं ऑप्शनल डॉक्यूमेंट के अंदर। तभी आपका यहाँ पे income certificate अप्लाई कीजिएगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपको कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे, जहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट में अपने यहाँ पे फोटो अपलोड करना है। तो मेरी फोटो पहले से अपलोड है, आपके यहाँ पर अगर फोटो अपलोड नहीं है तो आपको यहाँ पे कैप्चर या अपलोड के ऑप्शन क्लिक करके चूज फाइल के ऑप्शन क्लिक करना है और अपनी फ़ोटो अपलोड कर लेनी है। फोटो का साइज़ आपको यहाँ पे रखना है जो पचास के बी से कम का फोटो साइज़ रखना है। जल्दी से मैंने अपना फ़ोटो अपलोड कर लिया है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपकी फ़ोटो अपलोड हो जाएगी। यहाँ पे देखिए मेरी फ़ोटो अपलोड हो चुकी है, इसको मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ। अदरवाइज कंटिन्यू फाइनल सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको अपनी एप्लीकेशन को वेरीफाई कर लेना है। अपनी जो भी आपकी डिटेल आपने फिल की है यहाँ पे सारी डिटेल को आपको यहाँ पे चेक कर लेना है एक बार। चेक करने के बाद आप स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे सबमिट हो जाएगी और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको ओटीपी के ऑप्शन में फिल कर लेना है। ओटीपी के ऑप्शन में फिल करने के बाद आपको सबमिट करना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाएगी, जिसका आपको प्रिंट के ऑप्शन में क्लिक करके प्रिंट ले लेना है। अब देखिए इस रिसिप्ट के अंदर आपका एप्लीकेशन नंबर होता है, रजिस्ट्रेशन आईडी होती है, नेम ऑफ एप्लीकेंट होता है, एप्लीकेंट अप्लाइड किस सर्विस के लिए अप्लाई किया है उसका सर्विस का नेम होता है, डेट ऑफ एप्लीकेशन होती है और साथ में कॉन्टैक्ट एड्रेस होता है। देखिए अब इसमें कॉन्टैक्ट एड्रेस आपको जो मेंशन होता है, इस एड्रेस पे आपको विद इन सेवन डेज़ के अंदर जाके आपको एक जो एप्लीकेशन का मैंने आपको प्रिंट आउट बताया है इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है, साथ में सेल्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है और जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड करे हैं उनके आपको प्रिंट आउट निकाल लेने हैं, साथ में उनके आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए और सारे डॉक्यूमेंट आपको ले जाने के इस एड्रेस पे जाना है विद इन सेवन डेज के अंदर। और यहाँ पे देखने नीचे आपको टाइम भी मेंशन होता है किस टाइम में आपको जाना है आपको इस एड्रेस पर। ये आपका नियर बाई एसडीएम ऑफिस का एड्रेस होता है और इस पर आपको विद इन सेवन डेज के अंदर जाके अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा देने हैं। डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा देने के बाद विद इन सेवन डेज के अंदर आपका income certificate बन के रेडी हो जाता है
और फिर आप उसको इस डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर जाके लॉगिन करके या फिर विदाउट लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं। उसको कैसे डाउनलोड करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो की। उस वीडियो को देखकर आप अपना income certificate डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप ऑनलाइन घर बैठे हुए अपना income certificate ईजिली अप्लाई कर सकते हैं और अपना income certificate ईजिली बनवा सकते हैं।